गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स मेरे चैनल के अजी और फ्रेंट में आपका स्वागत है करपेस को सब्सक्राइब करें सेर करें कमेंट करें और विल आइकान को दबाएं साथियों एक फलो की दुकान पर एक व्यक्ति खड़ा था वो केले के दाम पूछ रहा था दुकानदार ने उससे कहा 50 रुपे दरजन उसने सेव के दाम पूछे दुकानदार ने उससे कहा 200 रुपे दरजन इतने में ही एक व्रिद्म हिलाई उसने पूछा केले क्या भाव द दुकानदार ने कहा 10 रुपे दर्जन उसने पूछा सेव क्या भाव दिये दुकानदार ने कहा 50 रुपे दर्जन उस महिला ने अपने जेव से कुछ सिक्के निकाले और बड़ी छोटी सी मात्रा में फल लेकर वहां से चले गई बाजू में जो व्यक्ति खड़ाता हो हैरान उसने कहा अभी अभी आपने मुझे केले 50 रुपे दर्जन और सेव 200 रुपे दर्जन बताएं और आपने इस महिला को इतना कम क्यों बताया उस दुकानदार ने जवाब दिया साब इसका दुनिया में कोई नहीं है ये मेरी दुकान पर आती है मैं कई बार इसकी मदद करन चाहता हूं इसको दान देना चाहता हूं इसको free में फल देना चाहता हूं ये कभी नहीं लेती इसमें इतना cambiarने और मैंने देके है ये जब भी मेरी दुकान आती है उस दिन मेरी बिक्री कई गुनां बढ़ जाती है मुझे ऐसा लगता है ये मेरी दुकान आती रहे ये मुझसे लेती रहे इसकी मैं जैसे ही मदद करने की सोचता हूँ मुझे लगता है उपरवाला उस दिन मेरी मदद करने लग जाता है इसलिए मैं हमेशा इसको वो भाव बताता हूँ जिस भाव पर ये फल लेके चली जाए और उपर वाला मुझे महरवान हो जाए साथियों कहवत है जब आप दूसरों को देने के लिए अपनी जेव खोलते हैं उपर वाला आपको देने के लिए अपना दिल खोलता है एक अच्छे आदमी के पास धना है सौ लोगों का भला होगा एक बुरे आदमी के पास धना हैगा दुनिया में किसी का भला नहीं होगा साथियों यूरोप का एक रेष्टरों ध्यान आता है मुझे बीच में जब अनेक बार कहानी आई जिसमें यूरोप के एक रेष्टरों की बात आई मैंने व्यक्तिकत रूप से उस रेस्ट्राओं को विजिट किया मैं वहां का आखों देखा हाल बता रहा हूँ जब भी उस रेस्ट्राओं में कोई व्यक्ति जाकर एक कॉफी और करता है अपने लिए तो एक cup coffee मेरे लिए और एक cup coffee anonymous के लिए और anonymous के लिए का आर्थ है वो दो coffee के पैसे पटाता है एक coffee वो खुद पीता है दूसरी coffee का sticker दिवाल पे चिपक जाता है कुछ देर बाद कोई गरीब, कोई under privilege, afford ना कर सकने वाला व्यक्ति आता है और उस दिवाल से वो एनानिमस वाला स्टिकर उठाता है, काउंटर पर लेके जाता है, कौफी पीता है, चला जाता है जाने लोग ऐसा किस-किस चीज के लिए करते है, वो पिज्जा के लिए करते हैं, वो कौफी के लिए करते हैं, वो बेकरी आइटम्स के लिए करते हैं, वो अपने लिए लेते हैं, और साथ में एक किसी अंजान व्यक्ति को दान दे देते हैं, मैं धन्य हूँ, ऐसे देशों क की मानसिक्ता पर मैं धन्य हूँ ऐसे लोगों की मानसिक्ता पर जहां इस तरीके की सोच है आज मैं आपसे कहना चाहता हूं यदि उपर वाले ने आपको सामर्थ द्वान बनाया है जितनी सामर्थ हो दिल से दान करेंगे ना एक रुपए भी लाख रुपए के बराबर काम आ करती से बैठ जाओं तो बस उस दिन अपना पेड़ भर लेना और जितना एक्स्ट्रा कमाओं दुनिया के लिए कमाना उन लोगों के लिए कमाना जो आपके जितने भागिशाली नहीं है आज वारें बुफए 80 साल के हो गए उसके बावजूद वह एक-एक मिनट कमाते हैं बिल गेट्स हर छण उनकी कमाई करोड़ों से बढ़ती है उसके बावजूद उन्होंने कमाना नहीं छोड़ा ये दुनिया के सबसे विनम्र लोग है ये खुद पे सबसे कम खर्च करते हैं आज भी अपने पुराने घर में रहते हैं आज भी समाने गाडियों में चलते है आज भी lowest luxury में जीवन व्यतीत करते हैं लेकिन ये कमाने में यकीन करते हैं क्योंकि उन्होंने दुनिया को बदलने की ठान लिये किसीने malaria को मिटाने का ठाना है किसीने hepatitis मिटाने का ठाना है किसीने AIDS मिटाने का ठाना है किसीने प्रकृति बचाने का ठाना है इन सब उने कु में भागके शाली नहीं है आज आपको संकल्प देता हूं कल कीजित को कुछ Kon 기ण कीजिए किसी को कहीं कुछ सेवा दान कर दीजिए किसी को कोई दवाई दान कर दीजिए किसी को शिक्षा कर दीजिए कब तक अपने हाथों को ऐसा रखोगे कभी मंदिर में मांगते हो कभी मजजिद में मांगते हो कभी गुर्दवारे में मांगते हो हाथ ऐसा करने की जगा जिस दिन हाथ लेने वाले की जगा देने वाला हो गया ना उस दिन उपर वाला आपकी चिंता खुद करेगा और जब उपर वाला किसी की चिंता करता है तो उसको अपनी चिंता करने की जरुरत में बढ़ती और हो सके तो अपने प्राफिट का या और बड़ा करना हो तो अपने टर्नोवर का छोटा सा एक हिस्सा संसार के लिए रख देना आपके साथ जो आपकी टीम काम करती है आई एसार इंटर्नल सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी दुनिया में बड़ी बड़ी जगा बड़ी बड़ी चीजे बनाइए लेकिन आपकी अपने टीम के लोगों की फिक्र करिए यदि आपके स्टाफ में किसी का बच्चा ब्रिलियंट है शिक्षा नहीं ल करता है तो वह बीमारी से उसकी पूरी एकोनामी कर बला जाती है उसका मेडिकल इंशुरेंस कराई है यदि ना कराया हो यदि संभव ना हो तो कम से कम उसकी हारी बीमारी में कुछ दान कीजिए आप से अपील करता हूं बिना एक छण की देर कि आज ही दान स्टाट करिए जीवन का कोई भरोसा नहीं यदि वे वीडियो आप तक किसी के माध्यम से पहुचा हो